Hey guys, good morning and welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज जो ये व्लॉग मैं शूट कर रही हूँ ना, तो आज है संडे का दिन और मुझे नहीं पता कि ये कब आ पाएगा क्योंकि मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं रह रही है, तो वीडियो थोड़ा सा आगे पीछे हो जा रहे हैं आने में। तो चलिए व्लॉग स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बड़ों को नमस्ते, प्रणाम और छोटों को ढेर सारा प्यार। तो फ्रेंड्स, आज संडे का दिन है और बच्चों ने ना मेरे को मतलब एक दिन पहले तो आपने देखा होगा मेरा व्लॉग आया था, तो उसके काम में लगा दिया था लड्डू बनाने के। और आज संडे का दिन है तो फिर बच्चों ने नहीं लगाया, लेकिन मैंने सोचा कि मैं खुद लग जाती हूँ क्योंकि मुझे ना अपने किचन को थोड़ा सा साफ़ करना था। इधर काफ़ी टाइम हो गया था तो मैंने उसकी क्लीनिंग नहीं की थी, तो आज बस मैं जा रही हूँ अपने किचन की क्लीनिंग करने के लिए, तो जिसमें मुझे ना पूरा काम करना है। तो कर्टन वगैरह सभी कुछ निकाल के यहाँ पे धोऊंगी। तो ऊपर मैंने झाड़ पोछ कर ली है, लेकिन अभी एक बार फिर से करूँगी क्योंकि अभी मुझे ऊपर वाला जो अलमारी देख रहा हूँ जहाँ पर डिब्बे रखे हैं वो सब मुझे धोने हैं, वहाँ के पेपर वगैरह मुझे चेंज करने हैं। तो उससे पहले यहाँ पे मैंने सबसे पहले निकाल लिया है यहाँ पे कर्टन, और कर्टन का जो रॉड है ना, तो इसमें जो आगे जो लगता है उसको मैं लगा के ही लगा दे रही हूँ क्योंकि ये छोटा सा ज़रूर होता है, मगर ये अगर काम की चीज़ है, अगर ये खो गया ना तो फिर कर्टन नहीं लग पाएगा। तो यहाँ मैंने इसको लगा दिया और सारे कर्टन ले जाके सबसे पहले मैं भिगो दे रही हूँ क्योंकि जब तक मैं किचन की क्लीनिंग करूँगी उसके बाद नहाऊँगी धोऊँगी ना, तो तब तक ये मेरे जो कर्टन है ये सूख जाएंगे, तो फिर मैं इसलिए इसको शाम तक लगा दूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिक्विड वाला डिटर्जेंट यूज़ किया है और इसको मैंने डाल के बाल्टी में अच्छे से मिक्स कर दिया है। मिक्स करके अब मैं इसमें पर्दे फुला दूंगी क्योंकि किचन के है ना तो थोड़ा तेल वगैरह और बर्तनों का पानी वगैरह सभी कुछ लगता रहता है, तो इसलिए मुझे इसको भिगोना पड़ रहा है। और वरना तो ऐसे वॉशिंग मशीन चलानी नहीं थी, वरना वॉशिंग मशीन में ही डाल देती। तो मैंने कहा चलो इसको हाथ से आज धो लेते हैं। तो किचन का कुछ भी हो तो थोड़ा सा अगर हम भिगो के वॉश करते हैं ना तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो ये जो पानी है मैंने शूट नहीं कर पाई मैं, लेकिन ये हल्का सा गर्म पानी मैंने लिया है जिससे कि काफ़ी अच्छे से यहाँ पे कपड़े साफ़ हो जाएंगे। तो बस यहाँ पे मैंने भिगो दिया और चलिए अब चलते हैं फिर से अपने किचन में और स्टार्ट कर देते हैं अपने किचन की क्लीनिंग। तो यहाँ पे विराटू मेरा आज घर पे है, जैसे कि आपको पता है संडे का दिन है, तो विराट मेरा हेल्प कर रहा है कि मम्मा मैं डिब्बे उतार देता हूँ। तो यहाँ पे सारे ऊपर से जितने भी डिब्बे वगैरह हैं मुझे वॉश करने हैं, तो विराटू ने सारे डिब्बे यहाँ पे उतारने में मेरी हेल्प कर दी है। और जब एक काम स्टार्ट करो ना तो लगता है कि लाओ इसको भी कर लें, इसको भी कर लें। तो वैसे मैंने पहले इतना सोचा नहीं था कि मैं ऊपर वाली अलमारी भी पूरी साफ़ करूँगी, लेकिन कहते हैं ना जब काम स्टार्ट करो तो फिर लगता है कि ये क्यों छोड़ दे, इसको भी कर लेते हैं। तो बस वही कुछ चीज़ मेरे साथ भी होती है। और देखिए सॉस की बॉटल खाली हो गई तो मैं इसको फेंकना चाह रही थी, लेकिन फिर मैंने इसको कुछ दिमाग में आइडिया आ गया तो मैंने इसको रख लिया है और जो भी आइडिया है वो नेक्स्ट ब्लॉग में आपको देखने को मिलेगा। तो फ़िलहाल देखिए यहाँ पे इतना भारी भरकम शरीर लेके मैं ऊपर चढ़ गई हूँ और अब यहाँ पे करनी है क्लीनिंग। तो अब विराट मेरा यहाँ पे है नहीं, तो फिर खुद से इधर उधर करके अपना जो हाथ में आ रहा ले लिया। और ये हैंगी किचन का ही है, इसको मुझे अभी वॉश भी करना है। तो फिर मैंने इसी से हल्का सा ऊपर जो डस्ट सी दिखाई दे रही थी मैंने साफ़ करी और उसके बाद यहाँ पे मैंने बिछा दिया न्यूज़पेपर। तो मैं पहले बता दूं कि यहाँ पे ना अभी न्यूज़पेपर ही लगा हुआ है, जो सबसे ऊपर वाली शेल्फ है उसमें तो जो शीट होती है ना वो बिछी हुई है, लेकिन यहाँ के लिए कम पड़ गई थी और उसके बाद फिर मैं ला भी नहीं पाई। तो अब जब कभी होगा तब मैं लाऊँगी। तो फ़िलहाल मैंने पेपर बिछा दिया है और देखिए सारे डिब्बे नीचे उतार के रख लिए। और ये देखिए गर्म पानी में मैंने वही डिटर्जेंट डाल लिया है और डाल के फिर मैं एक सॉक्स ले लिया जो कि ख़राब सॉक्स है, उसकी हेल्प से मैं इसको साफ़ कर रही हूँ सारे डिब्बे। तो सॉक्स से क्या होता है ना कि काफ़ी अच्छे से जो मैल जमा हुई होती है वो बहुत अच्छे से निकल जाती है, क्योंकि मोज़ा जो सॉक्स होता है आपने देखा ही है कि वो किस तरह का होता है। तो बस इसीलिए मैंने उसका यूज़ किया है और मैं ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं कर रही हूँ। एक भगोने में मैंने पानी ले लिया है गर्म, उसी में डिटर्जेंट डाल के डिब्बे साफ़ कर लूँगी और वॉश करने के लिए भी मैं इसी तरह से करूँगी, क्योंकि आप सबको पता है ठंड का टाइम है और ठंड में ज़्यादा पानी में मतलब जाने की हिम्मत भी नहीं पड़ती है और गंदगी भी नहीं देखी जाती है। तो मैंने ये अपना आइडिया लगा लिया कि चलो इस तरह से ना ठंड का वो रहेगा और ना ही मतलब गंदगी रहेगी, सभी को सफाई हो जाएगी। तो बस देखिए इस तरह से मैंने करा और फिर मैंने देखिए साफ़ पानी ले लिया और साफ़ पानी मैंने दो जगह बनाया है। पहले एक पानी से मैं पूरे साफ़ करूँगी, उसके बाद दूसरे पानी से मैं साफ़ करूँगी, क्योंकि तो यहाँ पे देखिए सारे डिब्बे वगैरह हो गए हैं साफ़ और धो पोछ के मैंने उसको रख दिया है कि ऊपर के साइड। और अब आता है टंकियों का नंबर, तो टंकियाँ भी जितनी है तो इसको भी मैं उसी तरह से साफ़ करूँगी। आ, मतलब लिक्विड में कपड़े डाल के भिगो के उससे फिर मैंने टंकियों को पोछा है ऊपर से आगे पीछे हर तरफ से अच्छे से। पोंछने के बाद फिर मैंने साफ़ पानी में कपड़े को डीप करके पोंछ दिया है और उसके बाद मैं इसको यहाँ पे सूखे कपड़े से पोंछ दूँगी, जिससे कि ना इसमें बिल्कुल भी जंग वगैरह नहीं लगेगा। तो यहाँ पे सारी टंकियाँ वगैरह भी हो गई साफ़ और उसके बाद मैंने सारी टंकियों को नीचे जितना भी सामान था सब मैंने यहाँ से हटा दिया है। और अब मैं करने जा रही हूँ पूरे किचन की धुलाई।
जो कि आप देख सकते हो पोछा वगैरह, झाड़ू वगैरह डेली लगता है, लेकिन ये जो शेल्फ होती है ना, अंदर की साइड पे सामान रखा होता है तो ये जल्दी डेली साफ़ नहीं हो पाता है तो इसको वीकली में तो कर ही लेना चाहिए। मगर मैं सच बताऊँ कि मैंने इसको वीकली भी नहीं कर पाई थी क्योंकि मेरी तबीयत इधर कुछ दिनों से ख़राब चल रही है और बार बार मैं तबीयत तबीयत का रोना नहीं <laughs> रोना तो आप ये कहोगे कि बार बार तबीयत का बता रही हैं। तो सिर्फ इसलिए क्योंकि आपको लगेगा ना कि ये नीचे का हिस्सा है तो आप रोज़ कर सकते हो, बट प्रॉब्लम इसी बात की थी केवल। तो यहाँ पे देखिए मैंने धुलाई कर ली, करने के बाद सारी टंकियाँ मैंने ला करके रख दी है और अब मैं लगाऊंगी यहाँ पे पोछा। पोछा मैंने इसलिए बाद में लगा रही हूँ क्योंकि मैंने स्लीपर पहन रखी हुई है और अगर मैं पहले लगाती ना तो फिर पैर पैर बन जाते तो फिर अच्छा नहीं लगता है। तो तो बस अब यहाँ पे लग चुका है मेरा पोछा और अब मैं जा रही हूँ नहाने। तो पहले मैं धोऊंगी किचन वाले पर्दे, पर्दे धोने के बाद फिर मैं नहाऊंगी और नहाने के बाद फिर जब मुझे शाम का टाइम है मैं थोड़ा सा फ्री हुई हूँ तब मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ। तो ये जो बास्केट देखिए ना, काफ़ी इसका कलर ना फेड हो चुका है, तो फिर मैंने इसको यहाँ पे वाइट कलर से पेंट कर दिया क्योंकि ये हमेशा मेरे घर में आपको मिल जाएगा। तो बस इसको मैं कर ले रही हूँ पेंट।
तो यहाँ पे देखिए पर्दे सूख चुके हैं, तो यहाँ पे मैंने पर्दे लगा दिए हैं, ये पूरे और ये पूरे। और अब देखिए ये वाला जो सेक्शन है ना, ये बचा हुआ है पूरा। तो ये जो है, तो ये देखिए ये जो ये लगाया था ना यहाँ पे, यही वाला वॉलपेपर मेरे पास थोड़ा सा बचा हुआ है, ये देखिए इस तरह से। तो अब इसी को कट करके मैं यहाँ पे लगा दे रही हूँ, जिससे ये अच्छा खासा मैच भी हो जाएगा।
तो चलिए बस अब लगा लेते हैं ये वाला वॉलपेपर, जो कि बहुत ही थोड़ा सा लगाना है। तो इसको पहले मैंने ना उल्टा फोल्ड कर लिया ताकि ये जो इसके सिलवटे हैं ना वो काफ़ी अच्छे से ठीक हो जाए। उसके बाद देखिए मैंने नाप के यहाँ पे स्ट्रिप कट करी, क्योंकि एक पूरा अगर मैं कट करती ना तो वो लग ना पाता, बार बार नीचे ऊपर तिरछा मिर्छा हो जाता है, क्योंकि मैंने काफ़ी बार लगा चुकी हूँ तो मुझे आइडिया हो गया इतना। तो इस तरह से कट कर करके मैंने पूरे में लगा लिया और अब मेरे किचन का फाइनल लुक देख सकते हो कुछ इस तरह से। देखिए डिब्बे वगैरह ऊपर बढ़िया से लगे हैं और ये देखिए पूरे में मैंने लगा दिया है वॉलपेपर। और नीचे वाला लुक जो लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो वो देख सकते हैं, बाकी आपने ये वाला पहले भी देख रखा होगा जो मेरा इसके पहले किचन मेकओवर का वीडियो आया था। नहीं देखा तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी, आप जाके देख लीजिएगा। तो इस तरह से है देखिए कुछ मेरा किचन, जो कि अच्छा लग रहा है देखने में और साफ़ सुथरा हो जाता है तो ज़्यादा बेटर लगता है। और इस साइड देखिए मैंने रख दिए हैं लड्डू, जो भी मैंने कुछ ही दिन पहले बनाए हैं बच्चों के लिए। ये एक्स्ट्रा बॉटल रखी है, जब ये एक्सरसाइज करने जाते हैं तो पानी लेके जाते हैं। बाकी ये डेली वाले कप मैंने जिसमें चाय कॉफ़ी पीती हूँ। और यहाँ पर देखिए पहले रखा हुआ था मेरा माइक्रोवेव, वो यहाँ से मैंने हटा दिया है। तो वो मैंने कहाँ रखा है वो देखने के लिए आप नेक्स्ट ब्लॉग ज़रूर देखिएगा, आपको पसंद भी आएगा। तो और ये देखिए मेरी बास्केट, मैंने इसको पेंट किया था तो अब अच्छी लग रही है ना पहले से, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा ये थोड़ा सा मेकओवर और kitchencleaning का व्लॉग आपको कैसा लगा। पसंद आए तो ज़रूर लाइक दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी करके अपना प्यार अपना सपोर्ट बना के रखिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.